Bigg Boss season 18 में एक तरफ मुस्कान इमोशनली सिंपैथी गेन करने की कोशिश कर रही है तो दूसरी तरफ गुणरत्न अपना डोमिनेंस दिखाने में लगे हैं। शो को शुरू होकर सिर्फ पाँच ही दिन हुए हैं और कंटेस्टेंट्स का जेल जाना शुरू हो चुका है। फिलहाल जेल में तजिंदर बग्गा और वायरल हेमा भाभी है। अब बिग बॉस ने एक और नाम जोड़ दिया है। आइए जानते हैं कौन है वो तीसरा कंटेस्टेंट जो बिग बॉस के जेल में जाने वाला है। करणवीर मेहरा, अविनाश मिश्रा और ईशा सिंह, इन तीनों को बिग बॉस ने एक मौका दिया है किसी एक कंटेस्टेंट को जेल भेजने का, और उन्होंने गुणरत्न को जेल भेजने का फैसला किया। वैसे देखा जाए तो गुणरत्न का जेल से काफ़ी पुराना रिश्ता रहा है। अप्रैल 2022 में वो 18 दिन के लिए जेल में थे। आप सभी को बता दूं कि गुणरत्न एक वेल नोन लॉयर है और उनके पास एक डॉक्टरेट की डिग्री है। अपने इसी लॉयर के डोमिनेटिंग नेचर को लेकर वो बिग बॉस में एंटर हुए हैं। आज उनका एक प्रोमो सामने आया है जहां वो यही अपना डोमिनेटिंग नेचर कंटेस्टेंट्स की तरफ दिखा रहे हैं। कंटेस्टेंट्स ने उनसे कहा कि एज अ टास्क उन्हें जेल जाना पड़ेगा, बट उन्होंने इससे साफ इनकार कर दिया और कहा मैं जेल नहीं जाऊंगा, मैं ये टास्क कंप्लीट नहीं करूंगा। इसी चलते उन्होंने एक स्टेटमेंट पास की कि मुझसे सरकार भी डरती है। उनकी इसी बिहेवियर और एरोगेंस नेचर की वजह से कंटेस्टेंट्स भी चाहते हैं कि वो जेल चले जाएं। आप सबको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस हफ्ते का वीकेंड का वार काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि ये देखना है कि सलमान खान इसका क्या जवाब देंगे और बिग बॉस इस पर क्या एक्शन लेंगे या इसे यूं ही छोड़ देंगे। आइए अब बात करते हैं मुस्कान बामने की, जो अनुपमा सीरियल में पाखी का किरदार निभाते हुए नजर आई हैं। आज उनका एक इमोशनल प्रोमो सामने आया है जहां वो अपने फैमिली को मिस कर रही है और बिग बॉस से रिक्वेस्ट कर रही है कि अपने फैमिली से एक बार बात कर ले या कम से कम एक फैमिली फ़ोटो ही दे दे, बट अनफॉर्चुनेटली बिग बॉस ने साफ मना कर दिया। मुस्कान का अनुपमा सीरियल में एक इमोशनल रोल रहा है। क्या इसी स्ट्रैटेजी को वो बिग बॉस में अपना रही है, इमोशनल सिंपैथी गेन करना और गेम जीतना? आप सबको क्या लगता है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you.